मोराई छठ मोर छठ वरत कब है 2024 पोजा विधी अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लेजिए नीचे बेल अगने सप्रेश जरूर कर ले ताकि मैं जो भी निया वीडियो डालू उसका नोटिफिकिसन सबसे पहले आपके पास जाए है अतह इस दिन उन्हें गुलाल, लाल चंदन, लाल पोस्प के सर, लाल कप्रा, लाल फल, लाल रंग की मिठाई अरपित करके प्रसंद करने का प्रयतन करना चाहिए पुराणों के अनुसार हर महिने में आने वाले सुक्ल पक्ष की सस्टितिति को हर मनुस्य को सुरे देव का ये वरत अवस्य करना चाहिए खास कर भाद्र पद्र सुक्ल पक्ष सस्टितिति के दिन ये वरत करने से मनुस्य को अश्व मेग यग जितना फल प्राप्त होता है मुराई छट पर कैसे करे पूजन की सुरे देवता सिग्र ही प्रसंद हो हर वरती धारी को मुराई छट वरत पुर्ण सद्धा एवं भक्ति पुर्वक रखना चाहिए इस दिन गंगा स्नान का विशेश महत्व है लेकिन अगर किसी कारण वर्ष गंगा स्नान संभव नौ हो तो घर पर ही नहानी के पानी में कुछ एक मात्रा में गंगा जल डाल करस्नान किया जा सकता है इस दिन सुरे देव के उदे होते ही भगवान सुरे देव की उपासना करना चाहिए इस दिन पंच गव का सेवन अवस्रे करना चाहिए दिन भर में एक वार नमक रहित भोजन करना चाहिए भाद्र पद्र सुकल पक्ष सस्टी तिथी को जब तक सुरे देवता प्रतेक्ष रूप से दिखाई नम तब तक सुरे उपासना नहीं करना चाहिए इस दिन सुरे देव की विभिन नाम तथा सुरे मंत्र का जब अवस्चे करना चाहिए मोर चट, मोहर चट, मोराई चट, देव चट, सितंबर में चट कब है सितंबर महिने में आने वाली पहली सुकल पक्ष की चट ति थी नौ सितंबर 2024 की है वहीं दूसरी क्रिश्न पक्ष की चट ति थी तैस सितंबर 2024 की है सुकल पक्ष की सश्टी नौ सितंबर 2024 भादर पद मास दिन सोंबार क्रिश्न पक्ष की सश्टी तैस सितंबर 2024 आश्वीन मास सोंबार सितंबर माह में सुकल पक्ष की सस्टी तिति 9 सितंबर 2024 को है कि तम्बर माह में कि तम्बर 2024 को है अगर आप सभी को हमारा ये मुराई छट, देव छट, मोर छट वीडियो प्लीज कमेंट्स करके जरूर बताएगा अगर आप मेरी चैनल पर पहली बारा है तो प्लीजी मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और सेर करना बिल्कूल अमला थैंक्स पर वाचिंग, किप सपोर्ट